नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जुलाई का 50 सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर को डिस्कस किया जाएगा केवल एक वीडियो में। ये आपके पार्ट टू है। इसका पहले पार्ट वन में 50 क्वेश्चन, पार्ट टू में आपके 50 क्वेश्चन, टोटल आपके जुलाई का 100 क्वेश्चन डिस्कस कर दिया गया है। तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर वीडियो आप लोग को हेल्पफुल लगता है तो वीडियो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और इसका पीडीएफ को Telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। भारत के अर्जुन बबूता ने अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप चरण में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। भारत के अर्जुन बबूता ने अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप चरण में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही में गेल के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो संदीप गुप्ता को नियुक्त किया गया है गेल के नए प्रमुख के रूप में। Ketanji Brown Jackson, Ketanji Brown Jackson किस देश के सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज बनी है? तो अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के केतंजी ब्राउन जैक्सन ने पहली अश्वेत महिला जज बनती हैं, जिनका नाम क्या है? केतंजी ब्राउन जैक्सन जिनका नाम है और कहाँ की बनती हैं? अमेरिका का बनती हैं। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 जून को जो है प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो स्मृति ईरानी को दिया गया है। अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? स्मृति ईरानी को दिया गया है। नागरिक उड्डयन मंत्री, नागरिक उड्डयन मंत्री जिनका नाम क्या है? ज्योतिरादित्य सिंधिया को किस मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो इस्पात मंत्रालय का इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। किसे? ज्योतिरादित्य सिंधिया को। ज्योतिरादित्य सिंधिया को जो है इस्पात मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। भारतीय उद्योग परिसंघ, भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष किसे चुना गया है? तो संजीव, संजीव पुरी को। संजीव पुरी को जो है भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष चुना गया है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नितिन गुप्ता को जो है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में विकेट लेने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बने हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में विकेट लेने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बने हैं? तो हार्दिक पांड्या बने हैं। हार्दिक पांड्या बने हैं।
किस क्रिकेटर ने हाल ही में पहली बार जो है रणजी ट्रॉफी के खिताब जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया पहली बार रणजी ट्रॉफी के खिताब? मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा जीता गया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने ओला फाइनेंशियल सर्विसेज पर कितने करोड़ का जुर्माना लगाया है? कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो ओला फाइनेंशियल सर्विसेज पर जो है वन पॉइंट छः सात करोड़ रुपये का जुर्माना लगाया है। कौन? आरबीआई लगाया है। किस देश की सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को मरने उपरांत supreme order of the chrysanthemum से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? तो यह निर्णय जापान के सरकार के द्वारा लिया गया है। किसके द्वारा? जापान के सरकार के द्वारा लिया गया। इसे दोबारा देखिएगा, किस देश की सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को मरणोपरांत supreme order of the chrysanthemum से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? तो जापान के सरकार ने यह निर्णय लिया है। हाल ही में Padmaja Naidu Himalayan zoological park ने लगभग पाँच वर्षों में कितने रेड पांडा को जंगलों में छोड़ने हेतु एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम शुरू किया है? तो 20 रेड पांडा को जंगलों में छोड़ने हेतु एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम शुरू किया है Padmaja Naidu Himalayan zoological park ने। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार, किसके अनुसार? संयुक्त राष्ट्र के अनुसार निम्न में से कौन सा देश 2023 में चीन को पीछे छोड़ दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा? तो भारत बन जाएगा 2023 में दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश। किसको हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार में शामिल किया गया है? तो गीता गोपीनाथ को शामिल किया गया है। गीता गोपीनाथ को शामिल किया गया है। किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने जो है मिशन कुशल कर्मी योजना को लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? दिल्ली सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। मिशन कुशल कर्मी योजना को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दिल्ली सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। विश्व मलाला दिवस के रूप में किस दिन को मनाया जाता है या किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 जुलाई को। विश्व मलाला दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 12 जुलाई को मनाया जाता है। 12 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व शांति फोरम 2022 का आयोजन किस देश में किया गया? तो किस देश में किया गया है? तो चीन में किया गया है। विश्व शांति फोरम 2022 का आयोजन किस देश में किया गया है? चीन में किया गया है। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट में कितने चौके जड़ने वाले पहले एशियाई खिलाड़ी बन गए हैं? तो 300 चौके जड़ने वाले पहले एशियाई खिलाड़ी बन गए हैं रोहित शर्मा टी ट्वेंटी क्रिकेट में। भारत ने भीषण आर्थिक संकट से जूझ रहे किस देश को ऋण सुविधा के तहत चौवालीस हज़ार टन से अधिक यूरिया मुहैया कराया है। तो किसे मुहैया कराया है? तो भारत का पड़ोसी देश श्रीलंका को। भारत अपना पड़ोसी देश श्रीलंका को मुहैया कराया है। भारत ने भीषण आर्थिक संकट से जूझ रहे किस देश को ऋण सुविधा के तहत जो है चवालीस सौ टन से अधिक यूरिया मुहैया कराया है? तो श्रीलंका को उपलब्ध कराया है। केंद्र सरकार द्वारा थिंक टैंक नीति आयोग के किस पूर्व सीईओ को जी ट्वेंटी के लिए भारत का नया शेरपा नियुक्त किया गया है? तो भारत का नया शेरपा किसे नियुक्त किया गया है? तो अमिताभ कांत को नियुक्त किया गया है। तेरह एक्सप्रेसवे वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो उत्तर प्रदेश राज्य बन गया है। जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री को नारा शहर में भाषण देने के दौरान गोली लगने के बाद मौत हो गई? तो किसकी मौत हो गई? शिंजो आबे का। शिंजो आबे का। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने 18 साल से अधिक आयु के लोगों के लिए जो है बूस्टर डोज के अंतर को 9 महीने से घटाकर कितने महीने कर दिया है? तो 9 महीने से घटाकर आपके 6 महीने कर दिया है। कितने कर दिया है? 6 महीने कर दिया है। मुख्तार अब्बास नकवी ने किस मंत्री पद से इस्तीफा दिया है? तो केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री के पद से इस्तीफा दिया है मुख्तार अब्बास नकवी ने। किस देश ने तमिलनाडु के कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए तकनीक की आपूर्ति के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो किसने किया है? रूस ने किया है। किसने किया है? रूस ने किया है। तो दोबारा देखिएगा, किस देश ने तमिलनाडु में तमिलनाडु में जो है कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए तकनीक की आपूर्ति के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो किसने किया है? रूस देश ने किया है। किस देश में किस देश में सरकार ने देश में भीषण सूखे को देखते हुए पो नदी के आसपास के पांच उत्तरी क्षेत्रों में आपातकाल की घोषणा की है? तो इटली के सरकार ने जो है पो नदी के आसपास के पांच उत्तरी क्षेत्रों में आपातकाल की घोषणा की है। किस राज्य में, ध्यान रखिएगा, किस राज्य में वैज्ञानिक काई चटनी को भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्री के लिए प्रस्तुत किया गया है? तो उड़ीसा राज्य में। हाल ही में किस राज्य के लोगों ने, हाल ही में जो है किस राज्य के लोगों ने साओ जुआओ त्यौहार मनाया है? तो किस राज्य के लोगों ने जो है साओ जुआओ त्यौहार मनाया है? तो गोवा राज्य के लोगों ने जो है साओ जुआओ त्यौहार मनाया है। हाल पहली भारत नेपाल भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को किस रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाई गई है? तो सफदरजंग रेलवे स्टेशन से, सफदरजंग रेलवे स्टेशन से। ये कहाँ पर स्थित है सफदरजंग रेलवे स्टेशन? तो नई दिल्ली में स्थित है, नई दिल्ली में स्थित है।
किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने जो है S M Krishna, S R Narayan Murthy और प्रकाश पादुकोण को पहले केम्पेगौड़ा पुरस्कार की घोषणा की है? तो किस राज्य सरकार के द्वारा ये घोषणा किया गया है? कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा ये घोषणा किया गया है। दोबारा देखिएगा, किस राज्य सरकार ने S M Krishna, S R Narayan Murthy और प्रकाश पादुकोण को पहले केम्पेगौड़ा पुरस्कार देने की घोषणा की है? तो कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा जो है केम्पेगौड़ा पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है इन तीनों व्यक्तियों को। हाल ही में कौन सा राज्य राज्य के कर्मचारियों, पेंशन भोगियों के लिए चिकित्सा बीमा योजना मेडिसिप योजना शुरू की है? तो किसके द्वारा शुरू किया गया है? केरल राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है मेडिसिप योजना। सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त प्रशासकों की समिति की सहायता के लिए सलाहकार समिति का अध्यक्ष किसे नामित किया गया है? तो रंजीत बजाज को नामित किया गया है। रंजीत बजाज को नामित किया गया है। जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट, जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में अफोर्डेबल टैलेंट में एशिया में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? तो केरल को पहला स्थान दिया गया है। इसे दोबारा देखिए, जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में अफोर्डेबल टैलेंट में एशिया में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? किस राज्य को पहला स्थान मिला है? तो केरल राज्य को पहला स्थान दिया गया है। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में भारत निम्न भारत निम्न में से जो है कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत चौथे स्थान पर रहता है। इसे दोबारा देखिएगा, वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में भारत निम्न में से कौन से स्थान पर रहता है? तो चौथे स्थान पर रहता है। किस राज्य सरकार ने राज्य की महिलाओं के लिए नारी को नमन योजना शुरू की है? नारी को नमन योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है नारी को नमन योजना। भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र एनटीपीसी द्वारा किस राज्य में पूरी तरह से चालू किया गया है? तो तेलंगाना राज्य में चालू किया गया है। इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कीजिएगा, तेलंगाना राज्य में चालू किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है। जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है। नीरज चोपड़ा ने हाल ही में डायमंड लीग में शानदार प्रदर्शन करते हुए किस पदक पर कब्जा जमाया है? तो रजत पदक पर कब्जा जमाया है। रजत पदक पर आपके कब्जा जमाया है डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने।
डेयरी और पशुपालन मंत्रालय ने 28 जून 2022 को किस शहर में one health pilot project launch किया है? तो किस शहर में लॉन्च किया है? बेंगलुरु शहर में लॉन्च किया है। डेयरी और पशुपालन मंत्रालय ने 28 जून 2022 को किस शहर में one health pilot project launch किया है? तो बेंगलुरु में लॉन्च किया है। बेंगलुरु कहाँ पर है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले का नाम बदलकर क्या रखा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या रखा गया है? तो संभाजी नगर रखा गया है महाराष्ट्र के औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट का नाम बदल के। फिर से बोलते हैं, महाराष्ट्र के जो औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट है उसका नाम बदल के क्या रखा गया है? तो संभाजी नगर किया गया है। क्यूएस बेस्ट स्टूडेंट सिटीज 2023 के अनुसार दुनिया भर के छात्रों के लिए रहने के लिहाज से भारत में सर्वोच्च रैंक वाला शहर कौन है? तो मुंबई है। कौन है? मुंबई है। दीपक पुनिया ने दीपक पुनिया ने जो है किर्गिस्तान के बिश्केक में अंडर तेईस एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है। दोबारा देखिए, दीपक पुनिया ने किर्गिस्तान के बिश्केक में अंडर तेईस एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। किस देश ने बेलारूस को इस्कंदर एम मिसाइल सिस्टम हस्तांतरित करने की घोषणा की है? तो किसके द्वारा घोषणा किया गया है? रूस के द्वारा घोषणा किया गया है। और किसे? बेलारूस को जो है इस्कंदर एम मिसाइल सिस्टम को ट्रांसफ़र करने की घोषणा की है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो बेलारूस है इसकी सीमा किन किन देशों से लगती है। बेलारूस की सीमा किन किन देशों से लगती है, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। केंद्र सरकार किस तारीख से सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर जो है प्रतिबंध लगाया है? तो 1 जुलाई 2022 से लगाया है। 1 जुलाई 2022 से लगाया है। हाल ही में कौन जो है federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो कौन बनी है? लीसा स्टालेकर। लीसा स्टालेकर बनी है। इसे दोबारा देखिएगा, हाल ही में कौन जो है federation of international cricketers association की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? लीसा स्टालेकर बनी है। किस देश ने अंतरिक्ष में ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजना लॉन्च किया है? जुलजना किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ईरान के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस देश ने अंतरिक्ष में ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजना लॉन्च किया है? तो ईरान ने लॉन्च किया है। किस राज्य ने वाहन निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू की है? तो पंजाब राज्य सरकार के द्वारा जो है वाहन निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना की शुरुआत की गई है। हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत एक सौ पचासवां स्थान पर है।
विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को एक सौ पचासवां स्थान दिया गया है। जारी फीफा विश्व कप रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम ने कौन, जो भारतीय फुट, फुटबॉल टीम है उसे कौन सा स्थान मिलता है? तो उसे जो है एक सौ चौथा स्थान दिया जाता है। इसे दोबारा देखेगा कि हाल ही में जारी फीफा विश्व रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम को कौन सा स्थान मिला है? तो एक सौ चौथा स्थान मिला है। यह कौन सा स्थान पर रही है? तो एक सौ चौथवें स्थान पर भारत के जो पुरुष फुटबॉल टीम है ये आपके रहता है किसमें? फीफा विश्व रैंकिंग में। तो टोटल आपके इसमें भी पचास क्वेश्चन डिस्कस किया गया। आपको वीडियो कैसा लगा आप सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.